नमस्ते दोस्तों, बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन jitendrasharma में आपका स्वागत है। दोस्तों देखिए, आज के वीडियो में आपको granite की flooring, अगर हम granite की flooring लगाते हैं तो इसकी कॉस्ट हम कैसे कम कर सकते हैं, इंस्टॉलेशन का क्या चार्ज रहता है, ये पूरी जानकारी इस वीडियो में दूंगा आपको। अगर वीडियो अच्छा लगे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और जैसे सबसे पहले चालू करते हैं, देखिए ये, ये जो आप granite देख रहे हैं इसका नाम है पी वाइट और बहुत ही क्वालिटी का मटेरियल है, ए ग्रेड का ये मटेरियल है। और इसमें आप देख सकते हैं कहीं पे भी दाग धब्बे नज़र नहीं आएंगे, आप देख सकते हैं ये। और सबसे बड़ी बात है, इसको जिसने भी इंस्टॉलेशन किया है बहुत ही खूबसूरत इंस्टॉलेशन कर रखा है। देखिए अब इसमें ये देखिए जो जॉइंट है वहाँ पे शैम्परिंग करके ये पीस लगाए हुए हैं ताकि ये जो एज है वो ख़राब नहीं दिखे। जॉइंट देखिए इसके कहीं पे भी आपको बेंड भी नहीं नज़र नहीं आएगा। और इसमें जो पट्टी लगा रखी है वो भी बहुत ही बढ़िया काम कर रखा है। ये देखिए काम की क्वालिटी, इसे कहते हैं काम की क्वालिटी। बाकी अगर कम रेट में आप काम करवाते हैं तो ये ऐसा काम नहीं होता है। अब हम इसकी granite की प्राइस की बात करें तो प्राइस की जो बात करें, इसका प्राइस आपको होलसेल मार्केट में साठ रुपये से लेके नब्बे रुपये तक इसका रहता है। डिपेंड करता है कि आप कौन सा चॉइस कर रहे हैं। अगर इसमें ब्लैक स्पॉट्स है या कुछ मिस्टेक है तो इसकी रेट कम हो जाती है। और जो ब्लैक जो granite देख रहे हैं ये आर ब्लैक rajasthan का मोस्ट पॉपुलर granite है। और अगर आप इसको flooring में यूज़ करते हैं, देखिए flooring का है। और जैसे आप देखिए अगर इसको सीढ़ियों में लगाते हैं, दो कलर की, दो कलर में सीढ़ी लगाते हैं तो ये सीढ़ियों का लुक रहता है। ये देखिए सामने से देखिए ये, और राइजर में देखिए ब्लैक की जगह ब्लैक और वाइट की जगह पी वाइट। और अगर आप इसको वाल में लगाते हैं, देखिए ये वाल का लुक देखिए पूरा, ये वाल का लुक। और अगर आप इसको piler में लगाते हैं, देखिए ये piler में लगाने के बाद में ये ऐसा डिजाइन रहेगा इसका piler का। तो अब हम इसकी प्राइस की बात करें, जैसे मान लीजिए आपने ये पचास रुपये में granite खरीदा और एक हज़ार फीट आपकी क्वान्टिटी है, तो हज़ार इंटू पचास, पचास हज़ार रुपये का आपका granite हो गया। और उसके बाद में अगर आपका किराया लगता है वो एडिशनल रहता है। अब इसको लगाना है, मान लीजिए किसी ने बोला चालीस रुपये में लगा दूंगा, तो चालीस रुपये देखिए चालीस रुपये में प्लेन काम होता है। चालीस इंटू पचास देखिए ये हज़ार फीट आप लगवा रहे हैं और चालीस रुपये में लगवा रहे हैं, तो आपका ये चालीस हज़ार रुपये ये हो गया। और पचास रुपये में granite ख़रीदा तो नब्बे हज़ार तो ये हो गए। अब नब्बे हज़ार में खाली लगाना और granite, और उसके बाद में मान लीजिए दस रुपये आपने किराया दिया लाने का, ले जाने का, अनलोडिंग का, तो आपका सौ रुपये तो ये हो गया। और उसके बाद में रेती सीमेंट का जो खर्चा आता है वो लगभग बीस रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से इसका खर्चा आता है। तो आपका ये खर्चा सौ रुपये पर स्क्वायर फीट का हो गया। अब इसमें आपने देखिए पट्टियाँ लगवा दी है, देखिए जितनी आपकी flooring है उतनी रनिंग फीट की ये पट्टियाँ हो गई। हज़ार फीट है तो हज़ार फीट की आपकी ये पट्टियाँ हो गई, तो आपका काम हो गया दो हज़ार स्क्वायर फीट और आपका जो लेबर है वो हो गया अस्सी हज़ार रुपये, तो जस्ट डबल हो गया। और उसके बाद में अगर आप बोलते हो सीढ़ियों में मुझे नोजिंग करवानी है तो ये नोजिंग का चार्ज एक्स्ट्रा रहता है, साठ सत्तर रुपये और बढ़ जाता है। इसकी पट्टी है जो पट्टी रनिंग फिट में चली जाती है।
और जैसे आपने ये नोजिंग करवाई, इस नोजिंग का चार्ज अलग रहता है। और ये डोर सील लगवा दी आपने, तो डोर सील आरएफटी में चलती है हमेशा ये। और ये देखिए यहाँ से अगर आपने पिलर लगवाया तो देखिए पिलर का सात फीट लंबा पिलर है, तो उसका कॉस्ट हो गया सात इंटू एक, सात फीट इंटू चार जगह पे ये अट्ठाईस फीट ही हो गया। और उसके बाद में ये जो कॉर्नर पे ये मोल्डिंग देख रहे हैं ये आरएफटी, और ऊपर में जो पट्टी लगा रखी है देखिए बॉर्डर पट्टी, ये भी आरएफटी, और नीचे स्कर्टिंग लगा रखी है ये भी आरएफटी, और उसके ऊपर में जो नोजिंग है हाफ नोजिंग, इसका एक्स्ट्रा चार्ज रहता है। ये देख सकते हैं पूरा। तो अगर आपको खर्चा कम करना है तो आप प्लेन काम करवाएंगे तो आपका खर्चा कम रहेगा। अगर आप ऐसा बॉर्डर पट्टी और मोल्डिंग नोजिंग जितना एडिशनल काम करवाएंगे उतना ही इसका खर्चा बढ़ता जाता है। और जैसे देखिए ये वाल में लगाएं आप तो ये वाल का लुक देखिए आप पूरा कितना खूबसूरत ये काम कर रखा है। तो धन्यवाद दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और भी मैं आपके लिए ऐसे वीडियो लाता रहूँगा। धन्यवाद।